नमेश्कार दोस्तों, अकसर आपको पाकिस्तान की जो प्रोविंस है बलोचिस्तान, वहां से कुछ ना कुछ ख़बर सुनने को मिलती होगी, कभी किसी दिन अटाक हो जाता है, फिर कभी किसी दिन हो जाता है, लेकिन latest यहाँ पर जो ख़बर आई है, पाकिस्तान आर्मी के ऊ उनके उपर अटाक करने की कोशिश की गया है, जिस तरह से हमारे देश में पैरा मिलिटरी फोर्सेज आपने सुने होंगे, CRPF हो गया, अलग-अलग जगह की जो सुरक्षा करते हैं, उनके उपर यहां पर अटाक किया गया है, तो चली, इसके बारे में तो हम जानेंगे ही, लेकिन यहां पर जो प्रॉब्लम है, मेन मुद्धा है बलुचिस्तान का, उसको भी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, तो काफी कुछ जाने को है, चली आगे बढ़ते हैं, अगर आप UPSC के त्यारी कर रहे हैं, तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे आपको भी डाउनलोड कर सकते हैं, इक्जाक्ली हुआ क्या है, देखिए, अट लिस्ट एट पीपल है विन किल्ड, और इसके पहले एक संकेत देने की कोशिश की जारी है, उनके विजिट के जस्ट पहले जो है, और ये जो दो अटेक हैं, ये मैं पहले आपको मैप में दिखा देता हूँ, एक हुआ है जो बलुचिस्तान की राजधानी है, कैपिटल है, और दूसरा वहाँ पर एक छोटा सा ताउन है टुर्बत, यहाँ पर आप exactly मैप में देख सकते हो, ये अलग-अलग प्रोविंस आपको देख रहे होंगे, जैसे कि वहाँ पर जो खाइबर पक्तुनकवा है, ये आपका प्रोविंस हो गया, पंजाब ये प्रोविंस हो गया, जिसकी कैपिटल लाहोर है, वैसे यहाँ पर सिंध है, इसकी कैपिटल करांची है, तो इसका जो सबसे बड़ा प्रोविंस है, पाकिस्तान का ये आप देख पाओगे, ये है बलोचस्तान, और इसकी जो कैपिटल है, वो आपको अफगनिस्तान के पास मिलेगी क्वेटा, ठीक है, तो एक तो अटैक क्वेटा के जस्ट बाहर हुआ है, और यहाँ पर एक और छोटा सा जगह है, इसके सदन साइड में, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आप राइट साइड में देख सकतो तुर्बत, यह छोटा सा टाउन है, वहाँ पर अटैक किया गया है, तो अगर हम पहले अटैक की बात करें, जो फर्स्ट इंसिडेंट हुआ, वहाँ पर क्या था, एक चेक पॉइंट था, यह मतलब कि कुछ टेरिस्ट जो है, वो हतियार लेकर आ गए, और डारेक्ली उन्होंने फायर करना स्टार्ट कर दिया, सेक्यॉरिटी फोर्सेज के उपर, जिसकी वज़ए से, एट लीस्ट चार सोल्जर्स की मिर्तिव हुई है, और छे सोल्जर्स यहाँ पर इंजर्ड बताय जा रहा है, इसके रिटालियेशन में जाहिर सी बात है, जो सेक्यॉरिटी फोर्सेज हैं, उन्होंने भी यहाँ पर काउंटर अटाक किया, जिसकी वज़ए से करीब चार से पाँच टेरिस्ट जो हैं, वो मारे गहें और आठ टेरिस्ट इंजर्ड हुएं, ऐसा अभी के लिए बताय जा रहा है, तो यह तो पहला इंसिडेंट हुआ जहाँ पर हमें मिर्तियू देखने को मिली है, सकेंड वाले अटाक में मिर्तियू तो नहीं हुई है, लेकिन वहाँ पर जो मैंने आपको बताया, यह जो जगह है तुर्बत, वहाँ पर क्या हुआ, कि एक explosive का इस्तमाल किया गया, explosive device का इस्तमाल किया गया, ताकि paramilitary forces की जो वहकिल्स हैं, उसको यहाँ पर blast किया जा सके, लेकिन यहाँ पर किसी प्रकार से वह बच गया, और यहाँ पर दो soldiers जो है, injured हुएं, चोट लगी हैं उनको, अभी के लिए ऐसा बताया जा रहा है, और जो पाकिस्तान की military है, अब आपको समझना है, जब भी कुछ बलुचिस्तान के अंदर होगा, तो ज़्यादा तर आपको देखने को मिलेगा, कि उनके द्वारा ये बताया जाता है, कि जो भारत की intelligence agencies हैं, उनके द्वारा कही न कहीं, बलुचिस्तान के अंदर attack कराया गया होगा, क्योंकि यहाँ पर अक्सर खबर आती रहती है, कि जो RAW है, भारत की intelligence services हैं, वो यहाँ पर बलुचिस्तान के अंदर जो rebels हैं, उनकी मदद से जो attacks हैं, वो कराने की कोशिश करते हैं, ऐसा उनके द्वारा बताया गया है, पाकिस्तान military की द्वारा, लेकिन अगर हम actual में बात करें, तो वहाँ पर बहुत सारे separatist हैं, जो चाहते हैं कि बलुचिस्तान को एक अलग जो देश है, उसका दरजा मिले, वो अपना एक अलग देश चाहते हैं, तो वहाँ पर सबसे पहले सुनने को आता है, जिसका नाम है बलुच Liberation Army, उनकी काफी लंबे समय से मांग रही है कि इसको आजात किया जाए, जो पुरा बलुचिस्तान अगर आप देखोगे, तो काफी जादा कम population, least population आपको देखने को मिलेगा, और डवलप्मेंट के मामले में भी बहुत जादा मतलब, पाकिस्तान के द्वारा उधर ध्यान नहीं दिया जाता, जिसकी वज़े से धीरे धीरे अभी तक अगर आप देखिए, तो कई सारे separatist हो गए हैं, उनको अच्छा नहीं लगता पाकिस्तान के साथ जोड़ कर, और इसी के वज़े से ये वाला भी जो attack है, वो आपका बलोच Liberation Army के दौरा क्लेम किया गया है, उन्होंने क्लेम किया है इस responsibility को और कहा है, कि आगे भविश में भी, future में भी हम ये इस तरह के attacks को जारी रखेंगे, जब तक हमारा जो resolution है, इसको एक अलग देश बनाने का जब तक वो पूरा नहीं हो जाता, तब तक हम इसको continue रखेंगे, अब बलोचिस्तान के अंदर अगर आप देखिए, तो जैसा मैं आपको starting में बता रहा था, अक्सर यहाँ पर blast देखने को मिलता है, जब दो विग पहले आपको याद होगा, जब इसराइल पलेस्तीन का पुरा मुद्दा चल रहा था, तो यहाँ पर एक pro-Palestinian rally निकाला जा रहा था, और उसके अंदर भी मतलब कभी कोई सोच नहीं सकता, कि पाकिस्तान के अंदर जब pro-Palestin rally हो रहा होगा, क्या वहाँ पर भी attack हो सकता है, लेकिन वहाँ पर भी यह blast हुआ जिसमें 7 लोग मारेगा, और यह blast मैं बता दूँ, क्वेता के जस्ट आप Northern Side, North East Side देखोगे, यहाँ पर border पर, जो अफगानिस्तान का border है, यहाँ पर जगह है चमन, यहाँ पर यह attack किया गया था, जस्ट दो वीक पहले की बात है, इसके अलावा, उसके कुछ समय पहले, अगर आपको याद हो, तो बलोचिस्तान में Chinese Ambassador गए वे थे, यहाँ पर क्वेता के अंदर ही जो capital है, वहाँ पर Chinese Ambassador एक hotel में गए हुए थे, अल्दो क्या हो था कि उस समय जब attack किया गया, उस hotel के अंदर attack किया गया था, ता काफी बड़ा, जिसमें चार लोगों की मिर्ती हुई थी, लेकिन जो Chinese Ambassador है वो बच गय थे, क्योंकि उस समय वो hotel के बाहर थे, तो ये भी इस तरह की घटना आपको देखने को मिलेगी, और बलोच के liberation के लिए, बलोचस्तान के liberation के लिए, काफी समय से बहुत लोग इससे जुड़ते आए हैं, कुछ समय पहले आपको याद होगा, पिछले साल एक activist थी करीमा बलोच, उनकी यहाँ पर Toronto में हत्या कर दी जाती है, बेसिकली वो काफी लंबे समय से जो राइट्स हैं, बलोचस्तान के अंदर, उसको उठाने की कोशिश की जा रही थी, और वो exile कर गई थी Canada में, Canada में उनको यहाँ पर allow कर दिया गया था, तो Toronto में एक समय यह आया, कि उनकी अगले दिन morning में पता चला, कि उनकी dead body found की गई है, और इसका इजाम लगाया जा रहा था पाकिस्तान के उपर, कि कहीं न कहीं उनके intelligence services के द्वारा, उसकी जो करीमा बलोच की हत्या है, वो शायद की गई होगी, तो यह जो कारण है, यह exactly है क्या, conflict को देखने को मिलता है, पाकिस्तान और बलोचस्तान के अंदर, देखें जब से, जब हमारे भारत और पाकिस्तान आजाद हुए थे, तो 27th March 1948, यह वो date है, जो कि बलोच activist के द्वारा क्लेम किया जाता है, कि जब पाकिस्तान ने इस एरिया को टेक ओवर कर लिया, बेसिकली उनका क्लेम यह है, कि पाकिस्तान ने जब जर्स्ती हमारा जो एरिया है बलोचस्तान का, उसको ले लिया, अगर वो ऐसा नहीं करते, तो आज हमें एक free nation होते हैं, एक अलग देश होते, और उनका यही कहना है, बार-बार की हम largest हैं प्रोविंस के मामले में, हमारे पास resources इतना ज़्यादा है इस पूरे एरिया के अंदर, लेकिन development के मामले में पाकिस्तान जो हमें neglect करता है, ऐसा उनका कहना है, और इसी की वज़े से, अलग-अलग प्रकार के जो insurgent groups हैं, वो उभरते आए हैं, in fact, recently काफी ज़्यादा सुनने को आता है, आपने सुना होगा पाकिस्तान तालिबान के बारे में, जो अफगानिस्तान के अंदर तालिबान है, उसी से कुछ related पाकिस्तान तालिबान भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो सबसे most prominent है, जिन्होंने इस अटाक को भी claim किया है, वो है आपका बलुचिस्तान Liberation Army, और इनके दोआरा पिछले कुछ वर्ष में अगर आप देखिए, तो बहुत सारे टेरर अटाक्स किये गए हैं, जिसको देखकर जो पाकिस्तान गौर्णमेंट है, उन्होंने इनको terrorist brand कर दिया है, उन्हों कह दिया है कि ये terrorist हैं, इसके अलावा एक और मैं आपको angle दिखाता हूँ, यहाँ पर CPAC project के बारे में आपने सुना होगा, चाइना, पाकिस्तान, economic corridor, पहले ये इस तरह से इसका route जाना था, लेकिन आगे चलकर इसको change कर दिया गया, आप देख सकतो, Islamabad, Lahore, और फिर आपका जो बलुचिस्तान का एरिया, आप देखिए, काफी बड़ा एरिया ये cover करता है, यहाँ पर अगर आप देखोगे, फिर आगे चलकर coastal region से होते वे, काफी लंबा एरिया ये cover करता है, और finally end होता है गौदर पोर्ट तक, तो यह जो पुरा project बनाये जा रहा है, जिसमें billions of dollars खर्च किये जा रहा है, Chinese पैसा यहाँ पर आ रहा है, इसकी वज़ए से ऐसा कई लोगों का कहना है, जो बलुचिस्तान के अंदर रहते हैं, कि हमें इसका कोई फायदा नहीं है, जो local people हैं, उनको कोई भी नया jobs वगरा provide नहीं किया जा रहा है, जो resources हैं वहाँ के बलुचिस्तान के उसको तो खर्च किया जा रहा है, लेकिन उनको ये benefit नहीं मिल रहा है, जिसकी वज़ए से इस project के उपर भी अक्सर attacks देखने को मिलते हैं, और इसकी वज़ए से special army इनके लिए form किया गया है, ताकि इस पूरे project को यहाँ पर बचाया जा सके, तो overall conclusion में दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो पुरा बलुचिस्तान का ये province आप देख रहे हो, इसमें आपको कई प्रकार के several armed groups people मिलेंगे, और अक्सर क्या करते हैं कि अफगानिस्तान के साथ क्योंकि ये border share करता है, तो यहीं पर वो अपने जो ठिकाने हैं उसको बनाए रखते हैं, और जब भी उनके उपर pressure डालने की कोशिश की जाती है पाकिस्तान आदमी की दोरा, तो वो cross कर जाते हैं border, तो इस तरह की लगतार वहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती हैं, अल्टिमेटली उनको यही कहना है कि हमें बलुचस्तान जो है एक अलग देश चाहिए, otherwise इस तरह की attack आपको अक्सर देखने को मिलेंगे, तो यह पूरी कहानी है बलुचस्तान को लेकर I hope कि इसके बारे में सब कुछ आपको जानने को मिल गया होगा, जाने से पहले मैं आपके लिए एक interesting question लेकर आया हूँ, जब पाकिस्तान और भारत आजात नहीं हो, जब उसके पहले की हम बात करें, British के time की बात करें, तो कई सारे important events हुए थे, Indian National Movement जिसको कहते हैं, तो यहाँ पर आपको उसको arrange करना है, सबसे पहला event कौन सा हुआ, उसके बात कौन सा हुआ, इस तरह से आपको यहाँ पर arrange करना है, इसका जो right answer है, दोस्तों आपको पता ही है, मेरे Instagram पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहाँ पर नहीं हो, कोई बात नहीं, Telegram से भी ले सकते हैं इसका right answer, मैं कई सारे MCQs यहाँ पर डालता रहता हूँ, Stories के form में आप जाकर play कर सकते हो, बाकी भी अगर आप उसे PDF चाहते हैं, Social Media पर जोड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर आ सकते हैं, और अगर आप उसे Economy पढ़ना चाहते हैं, UPSC की त्यारी कर रहा हैं, तो आप को डाउनलोड करिए, वहाँ से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी, I hope कि यह वीडियो आपको पसंद आए होगा, मिलता हैं आप से नेक्स ताम, तिल देन, Thank you very much, See you soon.